Hey guys, welcome back to another video. This is Wasim and you are watching Technical Boy eighteen. तो फाइनली Huawei के P forty Pro का इंतज़ार ख़त्म होने वाला है क्योंकि नौ अप्रैल को उसकी ओपनिंग सेल होने वाली है। हालांकि इसकी प्री ऑर्डर जो है वो दो अप्रैल से ही स्टार्ट हो गए थे। तो बिना देरी किए चलते हैं फ़ोन की स्पेसिफिकेशन की तरफ, देखते हैं इसमें क्या क्वालिटी है और क्या इसके अंदर आपको खास देखने को मिलेगा। हमेशा की तरह शुरुआत करते हैं इसकी display से। कंपनी ने इसके अंदर नब्बे हर्ट्ज रिफ्रेश रेट की छह पॉइंट पाँच आठ इंचेस की display दी है, जो कि क्वाड टच ओवरफ्लो के साथ आएगी। यानी कि इसके अंदर एक बहुत ही खास टेक्नोलॉजी का उन्होंने इस्तेमाल किया है जो कि काफी बेहतर है। और अगर मैं बात करूं पी पी आई की, तो कंपनी ने इसके अंदर चार सौ इकतालीस पी पी आई डेंसिटी दी है। अब चलते हैं इसके बिल्ड एंड डिजाइन की तरफ। तो कंपनी ने इसमें जो डिजाइन इस्तेमाल किया वो काफी ज्यादा शानदार है। कॉर्नर की तरफ आप देख सकते हैं इतना ज्यादा इन्होंने कर्व कट दी है कॉर्नर पे, काफी अच्छा है, लुक के हिसाब से बहुत बेहतर है। अगर बात करें डायमेंशन की, तो इसकी हाइट है वो छह पॉइंट दो तीन इंचेस और वीड दो पॉइंट आठ छह इंचेस, और इसकी थिकनेस की अगर बात करें तो ज़ीरो पॉइंट तीन पाँच इंचेस की इसकी थिकनेस है। एंड अगर बात करें इसके वेट की, तो ये दो सौ नौ ग्राम यानी कि दो सौ नौ ग्राम का है। तो ये काफ़ी अच्छा है, हल्का है, इतना ज़्यादा भारी भी नहीं कह सकते, हल्का भी नहीं कह सकते, मिड वेट के अंदर है ये। और दोनों तरफ आपको गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन देखने को मिलेगा, स्क्रीन की तरफ और पीछे की तरफ। आपको बैक में भी इसमें ग्लास देखने को मिलेगा। फ्रेम जो है वो इसका एल्यूमिनियम का इन्होंने इस्तेमाल किया है, जो कि इसकी ड्यूरेबिलिटी को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देता है। अगर बात की जाए इसके पावर और प्रोसेसर की, तो कंपनी ने इसके अंदर Kirin nine ninety five G seven N M plus octa core processor दिया है। और नीचे की तरफ अगर हम बात करें तो नीचे की तरफ आपको इसके अंदर हाइब्रिड सिम स्लॉट कार्ड देखने को मिलेंगे। दोनों आप नैनो सिम कार्ड यूज कर सकते हो, ड्यूल स्टैंड बाई है। आप इसके अंदर अलग से मेमोरी कार्ड भी डाल सकते हो, क्योंकि इसमें सिम का जो है वो हाइब्रिड स्लॉट कार्ड है, तो आप इसमें to fifty six G B तक आप इसके अंदर अलग से डाल सकते हो। इसके अलावा अगर आप इंटरनल स्टोरेज की बात करें, आपको तीन वेरिएंट के अंदर ये मिलेगा। One twenty eight G B जो एट जी बी के एट जी बी रैम के साथ आएगा, to fifty six G B वो भी एट जी बी रैम के साथ आएगा, five hundred twelve G B जो कि एट जी बी रैम के साथ आएगा। यानी कि अगर रैम की बात करें तो तीनों वेरिएंट के अंदर रैम इन्होंने बिल्कुल सेम रखी है। अब हम बात करते हैं इसके कैमरों की तरफ, जो कि कंपनी ने काफी ज्यादा फोकस उन पर दिया है कैमरों के ऊपर। तो सेल्फी और बैक दोनों कैमरों के बारे में हम जानेंगे। फिलहाल हम देख लेते हैं बैक कैमरे हैं उनके बारे में। तो इसके अंदर आपको ultra vision Leica quad camera setup देखने को मिलेगा। इसमें आपको प्राइमरी कैमरा फिफ्टी मेगापिक्सल्स का अपर्चर वन पॉइंट नाइन के साथ देखने को मिलेगा। और अब देखते हैं सेकंड सेंसर की तरफ, तो आपको इसके अंदर ट्वेल्व मेगापिक्सल का अपर्चर थ्री पॉइंट फाइव के साथ टेलीफोटो सेंसर मिल जाएगा। साथ ही साथ इसके अंदर आपको फोर्टी मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर भी देखने को मिलेगा, जो कि अपर्चर वन पॉइंट एट के साथ आएगा। इसके अलावा आपको इसके अंदर थ्री डी डेप्थ सेंसर भी देखने को मिलेगा। देख रहे होंगे कोने की तरफ, इधर बीच की तरफ आपको देखने को मिलेगा। तो अगर बात करें कैमरे के बिल्ड एंड क्वालिटी की, तो काफी ज्यादा शानदार है, फिनिशिंग बहुत अच्छी कंपनी ने दी है। और एक और बात, कैमरा थोड़ा आपको अलग तरीके से सेट किया हुआ मिलेगा, तीन एक साइड में और एक एक तरफ। तो ये थोड़ा उन्होंने लुक चेंज करने की कोशिश की है, तो वो जो कि फ़ोन के डिज़ाइन को पीछे से काफ़ी ज़्यादा बेहतर बना देता है। अब अगर चलते हैं फ्रंट कैमरे की तरफ तो इसके अंदर आपको ड्यूल पंच होल डिस्प्ले मिलेगी, जिसके अंदर आपको दो सेंसर मिलेंगे। जो फर्स्ट जो मेन वाइड एंगल के लिए जो होगा वो थर्टी टू मेगापिक्सल का अपर्चर टू पॉइंट टू के साथ आएगा। इसके अलावा आपको I R three D sensor, depth and biometric sensor जो इसके साथ आपको देखने को मिलेगा। अगर हम बात करें टेक्नोलॉजी की, कैमरे के अंदर की कौन सी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की है, ए आई टेक्नो यानी कि अल्ट्रा कलर स्पेक्ट्रम टेक्नोलॉजी आपको इसके अंदर देखने को मिलेगी। इसके अंदर जी पी एस में चेंजिंग की है, जैसे ग्लोनास, बी डी एस वगैरह जो आता था पहले, अभी इसके अंदर इसरो का नेविक भी सपोर्ट करेगा। अगर बात करें यू एस बी की नीचे की तरफ तो इसके अंदर three point one type C U S B आपको रिवर्सेबल कनेक्टर के साथ देखने को मिलेगी। अब बहरहाल ये नाइन अप्रैल यानी कि कल ये फोन ओपन सेल के अंदर आने वाला, प्री बुकिंग इसकी दो अप्रैल से स्टार्ट हो गई। अगर आपको बुकिंग करनी है तो आप अभी से जाकर के वहां पे प्री बुकिंग के अंदर अभी भी कर सकते हैं। परफॉर्मेंस की इसकी काफी अच्छी होने वाली है क्योंकि ये एंड्रॉइड टेन पर आएगा और जो हुआवी का ऑपरेटिंग खुद का ऑपरेटिंग सिस्टम है E M U I ten point one जो इसके अंदर इस्तेमाल होने वाला है। और मजे की बात यह है कि हुआवी और गूगल्स का जो कुछ टाइम पहले उनका जो इशू चल रहा था वो सारा क्लियर हो चुका है, तो गूगल की सर्विसेज भी आपको इसके अंदर देखने को मिलेगी। और अगर सेंसर की तरफ अगर अब हम ध्यान दें तो इसके अंदर आपको इंफर्ड फेस रिकॉग्नाइजेशन जो है वो मिलेगा, यानी कि ये फेस लॉक इसके अंदर आपको मिलेगा। फिंगरप्रिंट आपको अंडर डिस्प्ले मिलेगा जो कि काफी स्मूथली काम करेगा। उसके अलावा प्रॉक्सिमिटी, कंपास, कलर स्पेक्ट्रम वगैरह सारे देखने को मिलेंगे। और बैटरी की जहां तक बात करूं तो four thousand two hundred M H की इसकी बैटरी कंपोनेंट दी है, साथ ही साथ ये फोर्टी वोट के चार्ज को भी सपोर्ट करेगी और सत्ताईस वोट के वायरलेस चार्जर को भी सपोर्ट करेगी। तो ये काफी अच्छी बात है। आजकल फोन वैसे ही डेड जल्दी हो जाता है, तो उसी लिहाज से इन्होंने काफी अच्छा काम किया है। अब बात कर लेते हैं ये आपको कितने कलर्स और किस प्राइस रेंज में आपको मिलेगा। ये आपको पांच कलर में देखने को मिल जाएगा और इसकी प्राइस कंपनी ने अप्रोक्सीमेटली वन थाउजेंड यूरो रखी है। सो गाइस, I hope कि इस फोन से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन हमने कवर कर ली। फिर भी कोई रह गई हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें और इस फोन के अंदर क्या चीज आपको सबसे खास लगी उसके बारे में मुझे जरूर बताइएगा। फिलहाल के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.